जय श्री कृष्ण आप सभी को, कैसे हैं आप? आज मैं आपके लिए पितृ एकादशी, जिसे कि श्राद्ध एकादशी या तो फिर इंदिरा एकादशी के नाम से जाना जाता है, इसके दिन जो आप ये खास उपाय करते हैं तो आपके पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। किसी कारणवश आपके पितृ अगर यमलोक में जाके अपने जो भी पाप या कुछ ऐसे कर्म किए जिन कर्मों का दंड वो भुगत रहे हैं, तो उनके लिए अगर आप ये व्रत रख लेते हैं और फिर ये व्रत रखने के बाद उनके नियमित कर देते हैं कि ये व्रत हम आपके लिए रख रहे हैं, आपके हर एक वो कष्ट और हर एक परेशानी दूर हो, और व्रत करने के बाद जब इसका पारण करें तो उनके नियमित कर दें आप ये व्रत। तो इस तरह से करने से आपके पितरों के वो जो कर्मों का दंड अगर वो भुगत रहे होंगे यमलोक में, तो उससे उनको राहत मिलती है और साथ में उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। इस दिन भगवान श्री हरि विष्णु के स्वरूप शालिग्राम की पूजा आराधना की जाती है। इस दिन देखिए संभव हो सके तो ब्राह्मण भोज अवश्य कराएं, नहीं तो कुछ ना कुछ चीज़ें दान अवश्य करें। और इस दिन आप तामसिक भोजन ना ग्रहण करें। अगर व्रत नहीं भी रख रहे हैं तो अपने घर में शुद्ध शाकाहारी भोजन ही बनाएं और शालिग्राम भगवान की ज़रूर से ज़रूर पूजा आराधना करें। और अपने मुख्य दरवाजे पे आप दोनों तरफ पहले तो सुबह साफ़ कर लें और फिर आटे का, का चौका पूर लें और फिर उस पर एक दीपक प्रज्वलित कर दें। इस तरह से करने से भी आपको के जो पितृ है वो प्रसन्न होते हैं। तो आज जो मैं खास उपाय लेकर आई हूँ इस एकादशी पे करने के लिए, वो ये है उपाय। अगर आपकी कुंडली में पितृदोष है, जिसकी भी कुंडली में पितृदोष है या घर में पितृदोष है और काफ़ी लंबे समय से आपके व्यापार में कोई वृद्धि नहीं हो रही, आपकी कमाई रुक गई है, पैसा टिक नहीं रहा है, तो आप क्या करें, अपनी उम्र के हिसाब से लौंग ले लें। फूल वाली होनी चाहिए, टूटी फूटी ना हो, इस बात का ध्यान रखें। और लौंग लेकर आपने चले जाना है शिव मंदिर। शिव मंदिर जाकर आपने भगवान शिव के समक्ष खड़े होके एक एक लौंग को आपने भगवान शिव पे अर्पण करना है। देखिए हरिहर मिलन जब भगवान श्री हरि विष्णु के साथ और भगवान शिव शंकर की पूजा आराधना की जाती है तो आपके समस्त कष्ट और परेशानी दूर होती है। जब व्यापार में कई सालों से वृद्धि नहीं हो रही, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो इस तरह से लौंग का उपाय करने से जीवन की समस्त परेशानियां दूर होती हैं। आप एक एक लौंग अर्पण करते जाए स्वधा स्वधा बोलते हुए, और भगवान श्री विष्णु से और भगवान शिव शंकर से प्रार्थना करें कि आपके जीवन में जो भी परेशानी चल रही है, जो समस्या चल रही है, वो सारी दूर हो जाए। दूसरा आपने करना क्या है, आज के दिन एक मुट्ठी जौ और काले तिल पहले मिक्स कर लें और एक मुट्ठी जौ और काले तिल ले लें। इसे अपने घर में पूरे घुमाते हुए किसी भी सुनसान जगह पे आप छोड़ाएं, या तो आप किसी भी पेड़ या किसी भी वृक्ष के पास भी छोड़ सकते हैं, पीपल के वृक्ष के पास भी आप छोड़ सकते हैं। इस तरह से आप ये उपाय ज़रूर करें।
तीसरा खास उपाय, एक अक्षत का दाना, चावल टूटा फूटा ना हो इस बात का ध्यान रखें, अपनी हथेली पे रख लें और घर में ही अपनी मनोकामना इच्छा बोलें। जो भी समस्या चल रही है आपके पितरों को लेके, घर में पितृदोष है, कलह बहुत ज़्यादा रहता है, घर में परेशानी बहुत ज़्यादा है, तो इस तरह आप एक अक्षत चावल लें और अपने घर में अपनी इच्छा मनोकामना बोलते हुए वो चावल ऐसी मुट्ठी बंद किए हुए सीधा आपने चले जाना है शिव मंदिर और भगवान शिव के मंदिर में जाके आपने उत्तर पश्चिम दिशा की तरफ मुख कर लें और अपनी हथेली पर उस चावल को रख के 11 बार स्वधा स्वधा बोलते हुए भगवान शिव शंकर पर अर्पण कर दें। ये छोटा सा उपाय करें जिससे कि आपका घर का जो कलह है वो सारा दूर हो जाए। दूसरा कि एकादशी का दिन है, इस दिन ज़रूर से ज़रूर आप संध्या के समय अपने मुख्य दरवाजे पे चौमुखी दीपक प्रज्वलित करें, लंबी बाती बना के। इस तरह से दीपक प्रज्वलित करने से आपके पितृ भी प्रसन्न होते हैं, साथ में आपके जीवन की और भी अगर परेशानियां चल रही हैं वो सारी भी दूर होती हैं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आप मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आती हूँ कल किसी नए ज्योतिष उपाय के साथ में। जय श्री कृष्ण आप सभी को।